नमस्कार, आज इस वीडियो में हम क्लास इलेवेंथ की बुक अंतरा भाग एक के पाठ आठ उसकी माँ के बारे में पढ़ेंगे। जो पाठ है इसके जो लेखक है वो है पांडे बेचैन शर्मा उग्र, और ये जो पाठ है एक माँ के ऊपर है जो पिसी हुई है अपने बेटे और समाज की कश्मकश के बीच में। तो पाठ की शुरुआत करने से पहले छात्रों, मैं आपसे पहले यही कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। साथ ही साथ वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट पॉइंट छूट ना जाए, और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के हम पाठ की ओर बढ़ते हैं और पाठ का नाम है उसकी माँ। ये जो पाठ है उसके जो लेखक है वह है पांडे बेचैन शर्मा उग्र, जिनका जन्म जो था उन्नीस सौ में उत्तर प्रदेश में हुआ और उन्नीस सौ सड़सठ में इनकी मृत्यु हो गई। पत्रकारिता से उग्र जी का सक्रिय संबंध रहा है, काफ़ी एक्टिव रहे हैं वो। और जो उनकी एक रचना है चॉकलेट, उसकी सर्वाधिक चर्चा हुई है और ये उनकी काफ़ी विवादास्पद पुस्तक रही है, यानी काफ़ी चर्चा में भी रही है और काफ़ी इसके ऊपर कमेंट्स भी आए, आलोचना भी होती रही है। पांडे जी की जो प्रमुख रचनाएं हैं जो प्रकाशित हो चुकी हैं, जो प्रकाशित पुस्तकें हैं, वो है चंद हसीनों के खतूत, फागुन के दिन चार, सरकार, तुम्हारी आंखों में वह कंचन की काया, पीली इमारत, चित्र विचित्र, काल कोठरी, कंचन वर, कला का पुरस्कार, गालिब और उग्र, जब सारा आलम सोता है आदि। तो अभी तक हमने इस पाठ के जो लेखक हैं पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी के बारे में कुछ बातों को जाना। अब हम पाठ की ओर बढ़ते हैं और ये जो कहानी है उसकी माँ, उसमें जो देश की दुर्वस्था से चिंतित जो युवा पीढ़ी है, जो जनरेशन है, जो टीनेजर्स है, वो विद्रोह करना चाहती है। यह पीढ़ी इस अवस्था के लिए शासन तंत्र को दोषी मानती है, यानी जो समाज की बुरी दशा है इसके लिए जो जनरेशन है इस पाठ में, जो युवा पीढ़ी है वो समाज में जो दुर्वस्था है उसके लिए शासन को दोषी मानती है और उसे उखाड़ फेंकना चाहती है। और जहाँ नई पीढ़ी यह विद्रोह स्वर के लिए राजसत्ता के विद्रोह में मशाल लिए खड़ा है, यानी सरकार के खिलाफ, शासन के खिलाफ ये जो नई पीढ़ी खड़ी है, वहीं जो पुराने लोग हैं, जो बुद्धिजीवी है समाज के, जो सुविधा के लिए यानी अपनी को कन्वीनियंटली अपनी सुविधा के लिए राजसत्ता के तलवे चाटने को तैयार है। तलवे चाटना यानी गुलामी करने को तैयार है, अपना उल्लू सीधा करने को कि हमारा काम कैसे निकले, हम कैसे कंफर्टेबली सोसाइटी में रह पाए, तो उसके लिए वो कुछ भी करने को तैयार है।
तो ये जो पाठ है इन दोनों के बीच में खड़ी है एक माँ, यानी इस युवा पीढ़ी में जो एक बच्चा है वो और जो शासन तंत्र है वो, उनके बीच में एक माँ खड़ी है कि समाज के दो सिरों के बीच खड़ी माँ अपनी लाख कोशिशों के बावजूद व्यवस्था की चक्की से अपने बेटे को नहीं बचा पाती। इस कहानी में ममतामयी माँ का सजीव चित्रण हुआ है। तो अब हम इस माँ के बारे में जानते हैं और पाठ कुछ इस प्रकार शुरू होता है। यह कहानी कुछ देशभक्त नौजवानों, उनकी बूढ़ी ममतामयी माँ तथा लेखक जो एक राजभक्त है उनके आसपास घूमती है। लेखक के लिए यहाँ राजभक्त क्यों कहा गया कि वो भी शासन की चक्की में पिस रहा है, क्योंकि वो भी अगर शासन के अगेंस्ट जाएगा और इन नौजवानों का साथ देगा तो उसको भी हार्म होगा, उसको भी नुकसान होगा। तो ये जो पाठ है ये इर्द गिर्द घूमता है शासन व्यवस्था, नई युवा पीढ़ी और लेखक के पास। साथ ही साथ इसमें पिस रही है एक माँ। लेखक के घर पुलिस सुपरिटेंडेंट पधारे हैं। वह उनसे लाल और उसके परिवार के बारे में ने जानकारी मांगते हैं। और जो लेखक है उन्हीं के पास जो है लाल और उसकी माँ रहती हैं और मतलब उनके पास मतलब उन्हीं के नोन है, वो जान पहचान में है। अभी पता चलेगा कैसे कि जो लाल लेखक के मैनेजर रामनाथ का पुत्र है, कि किस तरीके से कांटेक्ट में है कि जो लेखक हैं उनके जो मैनेजर थे जो मर चुके हैं उनका पुत्र है लाल। इस तरीके से जो लेखक है वो लाल और उसकी माँ को जानते हैं। तो वो जानते हैं तो अगर लाल के अगेंस्ट कोई एक्शन ले रही है सरकार, शासन, तो ऑब्वियस है जो उनके साथ जुड़े हुए हैं, जो उनके कांटेक्ट में है, वो भी शिकंजे में आएंगे ही। तो इसलिए वो उससे लाल की जानकारी मांगते हैं। रामनाथ मरने से पूर्व, यानी लाल के पिता मरने से पहले कुछ हजार रुपए लेखक के पास जमा कर गए थे, तो उसी से लाल के घर का खर्च चल रहा है। और मरने से पहले जो लाल के पिता है वो पैसे जोड़ के कुछ लेखक के पास जमा कर गए थे और उन्हीं जमा पैसों से लाल के घर का खर्च चल रहा है। लाल कॉलेज में पढ़ रहा है। उसकी माँ जानकी लाल और उसके अन्य साथियों को खिलाती पिलाती रहती है, यानी वो बच्चों की तरह उनको भी अपने बच्चे जैसा, लाल जैसा ही प्यार दुलार उनको देती है। उसके लिए तो वो बच्चे हैं, वो उनको समझाती भी है कि शासन के खिलाफ जाओगे तो इससे हार्म तुम्हें ही है, नुकसान तुम्हें ही है, लेकिन ऐसा तो नहीं बच्चे को वो छोड़ देगी। तो वो अपने बच्चे को समझाती बहुत है, पर उसका प्यार, उसको केयर भी करती है। लाल और उसके सभी साथी क्रांतिकारी विचारों के हैं और जो लाल है यानी ये जो युवा पीढ़ी है ये सभी क्रांतिकारी विचारधारा के, ये किसी के शिकंजे में पड़ के या गुलामी करके या चाटुकारिता करके नहीं रहना चाहते। पुलिस उन्हें राज विद्रोही मानती है, यानी वो शासन के खिलाफ जा रहे हैं, वो सरकार के अगेंस्ट हो रहे हैं, तो पुलिस उनको देशद्रोही, राजविद्रोही मानती है। अतः पुलिस लेखक को भी चेतावनी दे देती है कि वह लाल और लाल की माँ से दूर रहें।
लेखक लाल की माँ तथा लाल को इस प्रकार की गतिविधियों से दूर रहने को कहता है, पर लाल उनके विचारों से सहमत नहीं हो पाता। जो लेखक है उनको समझाता है कि अगर तुम इन पचड़ों में पड़ोगे तो तुम्हें तो नुकसान है, साथ में तुम्हारी माँ को भी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन जो लाल है वो लेखक के विचारधाराओं से बिल्कुल भी सहमत नहीं है। उसको तो सिर्फ देशभक्ति का जज्बा उसके अंदर विद्यमान है। वह सत्ता को उखाड़ फेंकने के लिए षड्यंत्र, विद्रोह तथा हल्ला तक करने को तैयार है। यानी जो सड़ी गली जो शासन तंत्र है, बंधे बंधाए जो नियम है, जो करप्शन है, जो चीज़ें हैं, उनके अगेंस्ट वो कुछ भी एक्शन ले सकता है। लाल की माँ तो बस इतना जानती है कि लाल के सभी साथी उसे माँ कहकर बुलाते हैं, वह उसमें भारत माता का रूप देखते हैं। और लाल की माँ सिर्फ इतना जानती है कि जो लाल और लाल के जो सारे फ्रेंड्स हैं वो उसको माँ कहते हैं और उसमें भारत माता को वो देखते हैं कि जो भारत माता है, बच्चे उसके साथ कितना गलत किया जाए, उसके रिसोर्सेज या नेचर को ख़राब डिस्ट्रॉय किया जाए, ख़राब किया जाए, फिर भी वो देती ही है, लेती कुछ नहीं है। यहाँ पर भी लाल की माँ जो है देती ही देती रहती है, उनको बनाना, खिलाना, उनको समझाना, और इसी प्रकार वो बच्चे जो है कंपेयर करते हैं। इसलिए लाल की माँ उन बच्चों से, उसके साथियों से भी प्रेम करती है। आगे बढ़ते हैं। एक दिन लेखक को पता चलता है कि लाल के घर पुलिस का छापा पड़ा। पुलिस का छापा क्यों पड़ा है? क्योंकि वो शासन के खिलाफ है, तो शासन उसके खिलाफ हो गई है, उसे राजविद्रोही मान रही है, इसलिए उसके घर में उन्होंने इंटेरोगेशन शुरू कर दी है, छापा पड़ा है और तलाशी में बड़ी बड़ी भयानक चीज़ें निकली। लाल के साथियों के यहाँ भी छापे पड़े और जो जो उसके कांटेक्ट में उसके साथ मिले हुए हैं, जो उसके फ्रेंड्स हैं, उनके यहाँ भी छापे पड़े। सभी को गिरफ्तार करके पुलिस ले गई। सभी पर एक वर्ष तक मुकदमा चला। बूढ़ी माँ जेल में बच्चों को अच्छा खाना लेकर जाती रही। इसमें उसके घर के बर्तन तक बिक गए, यानी वो अपना कर्तव्य नहीं भूली है। वो अभी तक उन बच्चों के लिए अपने घर से, मतलब उसके पास कोई इनकम सोर्स नहीं है, जो उसके पति की सेविंग्स थी वो भी ख़त्म हो चुकी है, लेकिन वो माँ है, वो अपने बच्चों को भूखा नहीं देख सकती। वो उनके लिए चाहे उसके घर के बर्तन तक बिक गए हैं और उनके लिए घर से खाना बनाकर लेकर जाती है। उसे उम्मीद थी कि अदालत में उसके बच्चे निर्दोष साबित होंगे, मगर उस दिन उसकी कमर टूट गई जब ऊंची अदालत ने लाल को, बंगड़ लठैत को तथा दो लड़कों को फांसी और दस को दस वर्ष से सात वर्ष तक की कड़ी सजाएं सुना दी। यानी अभी तक उसे एक उम्मीद थी कि ये जो मुकदमा चल रहा है, मेरे बच्चे जब बड़ी अदालत में केस जाएगा तो वहाँ से बाइज्जत बरी होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो भी शासन ही है, शासन तंत्र के अधीन है वो कोर्ट भी, तो वो बच्चों के ही अगेंस्ट गए। तो उस दिन उसका जो आशा थी वो निराशा में बदल गई, जिस दिन उसके बेटे को फांसी की सज़ा और बाकी दोस्तों को दस से सात साल की सज़ाएं सुना दी गई। लड़के इन सज़ाओं से बिल्कुल बेफिक्र थे, उनमें मस्ती अभी भी बरकरार थी, यानी उनके अंदर क्रांति का, देशभक्ति का जज्बा था, तो वो डरे नहीं थे।
उन्हें पता था उनके साथ गलत होगा और उन्हें पता था अगर वो न्याय चाहते हैं तो अन्याय उनके साथ होगा ही होगा। तो उन, उनको ऐसी सब चीज़ें पहले से मालूम थी, इसलिए वो घबराए नहीं और वो जो भी टाइम उनके पास बचा है उनको वो बेफिक्री से, मस्ती से जी रहे थे। लाल की माँ के पास लाल का एक पत्र था जिसमें उसने अपनी माँ को जन्म जन्मांतर की जननी कहा था, यानी एक ऐसी माँ जो हमेशा उसके साथ है। माँ उस पत्र को, को लेकर लेखक के पास गई। लेखक ने भी वह पत्र पढ़ा। माँ उस पत्र को लेकर लाठी टेकती टेकती अपने घर लौट आई। अब वो अकेली पड़ चुकी है, उसका पति भी नहीं है, उसके बच्चे को भी फांसी की सज़ा दे सुना दी गई है, तो अब वो अकेली है, उसके पास कुछ नहीं है, उसका कुछ नहीं बचा, उसका सब कुछ उजड़ चुका है। तो यहाँ से पाठ की सार्थकता आप समझ ही सकते हैं कि लेखक ने किस तरीके से उसकी माँ के बारे में यहाँ पे हमें बताया और किस तरीके से वो एक बेचारी बूढ़ी माँ शासन तंत्र और अपने बेटे की क्रांतिकारी सोच का शिकार होती है। एक दिन लेखक के नौकर ने आकर बताया कि लाल के घर ताला लगा हुआ है। बूढ़ी माँ दरवाजे पर पा पाँव पसारे हाथ में कोई चिट्ठी लिए मरी पड़ी है। और इस प्रकार इसी तरह इस पाठ का भी अंत होता है और जो लाल की माँ है वो भी हताश होकर, निराश होकर एक दिन वो भी मर जाती हैं। तो पाठ यहाँ समाप्त होता है। आशा है आपको पाठ बहुत अच्छे से समझ आया होगा। उसके बाद भी अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट अवश्य करें। आपकी जो भी दिक्कत या परेशानी होगी उसको मैं सॉल्व करूँगी। साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं मैं कोई ऐसी वीडियो डालूँ जो आप अभी तक मैंने नहीं डाली लेकिन आपके लिए ज़रूरी है, तो आप मुझे बताएं ताकि मैं वो वीडियोस भी आपके लिए डालूँ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर लीजिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।